Welcome back everyone. तो यार आज का जो टॉपिक हमारा है that is list. तो ऑलरेडी हम इसके बारे में थोड़ी सी बात कर चुके हैं, हमने कुछ एग्जांपल्स में लिस्ट को जनरेट किया है। इवन जब हम स्ट्रिंग पढ़ रहे थे डॉट स्प्लिट मेथड जब हमने यूज़ किया था तो वो भी एक लिस्ट को रिटर्न करता था करता था राइट। तो आज हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे लिस्ट के बारे में। फर्स्ट थिंग इसकी list are the collections which can contain any type, any data type like integer, string as well as objects. Okay, तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है यार, सिंपल कि हम लिस्ट के अंदर किसी भी डेटा टाइप के वेरिएबल को डाल सकते हैं। ओके, चाहे वो आपका कोई ट्रू एंड फॉल्स वैल्यू हो, चाहे आपकी कोई न्यूमेरिकल वैल्यू हो, लाइक कोई फ्लोटिंग टाइप वैल्यू हो, या फिर कोई स्ट्रिंग हो या कोई कैरेक्टर हो। ओके, it doesn't matter, आप किसी भी टाइप के डेटा टाइप को लिस्ट के अंदर डाल सकते हो। वो भी एक सिंगल लिस्ट के अंदर हम किसी भी टाइप के डेटा टाइप को डाल सकते हैं। ठीक है, सिंपल वर्ड्स में अगर हम बात करें तो। और दूसरी बात कि एक लिस्ट के अंदर सेम वैल्यूज़ कितनी बार भी एग्जिस्ट कर सकते हैं। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे नेक्स्ट करूँ, सबसे पहली बात आती है कि लिस्ट को हम क्रिएट कैसे करते हैं। ओके, चलो देख लेते हैं फटाफट से। मैं एक न्यू फाइल यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ, न्यू एंड lists नाम से। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं कि लिस्ट को हमें क्रिएट कैसे करना है, राइट। तो कुछ भी एक नेम ले लेते हैं लाइक लिस्ट वन, या फिर मैं यहाँ पे सिंपल सा नाम ले लेता हूँ माई लिस्ट। ओके, तो यार लिस्ट के लिए हम यूज़ करते हैं स्क्वायर ब्रैकेट्स का। ओके, अब जो भी आइटम आपको इस लिस्ट के अंदर डालना है, ठीक है, उसको हम डालते हैं। लाइक हमें स्ट्रिंग डालना है तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा इंद्रजीत कॉमा। अगर आपको कोई न्यूमेरिकल वैल्यू डालनी है तो आप ऐसे डाल सकते हो, अगर आपको कोई फ्लोटिंग टाइप वैल्यू डालनी है तो आप डाल सकते हो लाइक सेवन पॉइंट टू, राइट। अगर आपको कोई ट्रू फॉल्स वैल्यू डालनी हो तो आप वो भी डाल सकते हो। ओके, या फिर अगर कोई कैरेक्टर डालना हो just like A B C, तो आप ये भी यहाँ पे डाल सकते हो, डजेंट मैटर। तो अब अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँगा माई लिस्ट को, ठीक है, तो ये नॉर्मली हमारा यहाँ पे पूरी पूरी लिस्ट प्रिंट हो जाएगी। ओके, तो अगर हम यहाँ पे प्रिंट करेंगे इसका टाइप कि टाइप क्या है, ओके, किसका, हमारी माई लिस्ट का, तो हमको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा लिस्ट। ओके, तो I hope आप लोग को समझ में आ गया कि लिस्ट को हम क्रिएट कैसे करते हैं और उसका कैसे क्रिएट करते हैं स्क्वायर ब्रैकेट से। ओके, तो सिंपल जहाँ भी आपको स्क्वायर ब्रैकेट्स दिखें, ठीक है, तो अब आप समझ सकते हो कि यार ये हमारे यहाँ पे एक लिस्ट है। ओके, जो भी इसके अंदर लिखा हुआ है वो हमारा क्या है, एक लिस्ट है। Okay, next here we have looping over each element using for and while loop. Okay, जैसा कि हमने अपने कुछ प्रीवियस वीडियो में देखा था कि जब भी हमारे पास कोई सीक्वेंस होता है राइट तो वहाँ पे हम फॉर लूप का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमने रेंज फंक्शन का यूज़ किया था जो कि हमारा एक सीक्वेंस जनरेट करके हमें रिटर्न करता है। सेम यहाँ पे मैं क्या करूँगा, लिखूँगा for item in my list okay क्योंकि लिस्ट भी हमारी क्या है, एक सीक्वेंस है राइट तो हम डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं for item in my list और मैं प्रिंट कर दूँगा आइटम तो जब तक हमारी लिस्ट के अंदर आइटम होंगे वो हमारे यहाँ प्रिंट होते रहेंगे वन बाय वन ओके सबसे पहले हमारा आइटम था you know list के अंदर माई लिस्ट के अंदर पहला आइटम क्या था? इंद्रजीत, वो हमारा प्रिंट हो गया। देन आइटम के अंदर वैल्यू हमारी आ गई ट्वेंटी वन वो हमारे यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी। देन आइटम के अंदर वैल्यू आ गई उसकी नेक्स्ट वैल्यू सेवन पॉइंट टू तो वो हमारे यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी। ऐसे ही जब तक हमारी लिस्ट के अंदर आइटम्स हैं, वो हमारे यहाँ पे वन बाई वन प्रिंट होते जाएँगे okay so next we have here is creating list from string using list constructor okay उससे पहले वन थिंग मोर जैसे कि हमने स्ट्रिंग के अंदर किया था कि हम इंडेक्स के थ्रू भी लिस्ट के आइटम्स को एक्सेस कर सकते हैं राइट अगर मुझे फ़र्स्ट आइटम चाहिए यहाँ पे, पूरी लिस्ट नहीं चाहिए so what we can do just हम कर सकते हैं माई लिस्ट और स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर zero for the first index okay अगर आपको यहाँ पे लास्ट वाली वैल्यू चाहिए थी, हम क्या लिखते थे? स्ट्रिंग के अंदर माइनस वन राइट तो सेम हम यहाँ पे लिख सकते हैं माइनस वन ओके अगर आपको लेट्स से ये वाली वैल्यू चाहिए थी तो हमारा क्या आ जाएगा? Zero one two second index में हमारी वैल्यू है सेवन पॉइंट टू तो अगर मैं यहाँ पे सेवन पॉइंट टू लिख दूंगा तो वो हमारा सॉरी यहाँ पे टू लिख दूंगा तो हमारा आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट टू जो भी उस इंडेक्स पे वैल्यू होगी राइट ओके नेक्स्ट हम देख रहे थे यहाँ पे कि creating list from a string using list constructor अब देखो यार मेरे पास कोई स्ट्रिंग है okay let's say S T R one नाम की कोई स्ट्रिंग है इंद्रजीत ओके अब मुझे करना क्या है कि इसका हर एक जो कैरेक्टर है वो मुझे लिस्ट के अलग अलग आइटम्स में चाहिए राइट इसके हर एक कैरेक्टर को हमें लिस्ट का एक आइटम बनाना है, तब हम क्या करेंगे? जस्ट uh, मैं यहाँ लिख रहा हूँ लिस्ट वन लिस्ट कंस्ट्रक्टर का यूज़ करेंगे ओके uh, इसके अंदर पास कर देंगे जो हमारी स्ट्रिंग है like string one and then we are gonna print here list one okay तो जो हर एक कैरेक्टर था वो हमारा लिस्ट का एक आइटम बन चुका है। ओके अगर आपको ये वन वन अलग अलग लाइन में प्रिंट करना है तो आप यहाँ पे इसके ऊपर भी फॉर लूप का यूज़ कर सकते हो। Okay next we have here creating list from strings split method जो कि ऑलरेडी हम कर चुके हैं राइट जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे एक और बताया था स्ट्रिंग वाले लेक्चर में स्प्लिट मेथड के बारे में कि अगर मेरे पास कोई यहाँ पे सेंटेंस है like this is something written here right तो अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँ S T R one dot split तो स्पेस के अकॉर्डिंग हमारा हर वर्ड अलग अलग हो जाएगा। अगर हम बाई स्प्लिट के अंदर कुछ भी पास नहीं करते हैं तो बाई डिफ़ॉल्ट यहाँ पे क्या होता है स्पेस राइट तो अगर मैं इसको रन करता हूँ तो दिस हमारा अलग हो जाएगा इज़ हमारा अलग हो जाएगा समथिंग हमारा अलग हो जाएगा रिटर्न अलग हो जाएगा हेयर अलग हो जाएगा राइट या फिर अगर आप चाहते हो कि आपको स्पेस से नहीं किसी और चीज़ से अलग करना है लाइक यहाँ पे कोई कॉमा था तो यहाँ पर हम स्ट्रिंग के अंदर कॉमा पास कर देंगे ओके तो अब हमारा सिर्फ़ दो ही आइटम होंगे दिस इज़ समथिंग जहाँ भी हमारा कॉमा आया, वहाँ से हमारा ये आइटम हो गया सेपरेट नेक्स्ट आइटम हमारा है रिटर्न here अगर यहाँ पे रिटर्न के बाद भी कॉमा होता तो हमारे पास में लिस्ट में तीन आइटम यहाँ पे हो जाते हैं right this is something written and then here separate कहाँ से हुआ? कॉमा से okay okay next we have a merging two lists okay simple सा फंडा है मेरे पास में एक लिस्ट है लिस्ट वन जिसके अंदर कुछ वैल्यूज़ हैं लाइक वन ट्वेल्व और something like that okay then we have list two here जिसके अंदर कुछ वैल्यूज़ हैं like one comma thirty five okay तो अब अगर मुझे इन दोनों लिस्ट को मर्ज करना है सो बेसिकली मैं करूँगा क्या जस्ट लिखूँगा list one plus list two तो जैसे मैं इनके बीच में प्लस ऑपरेटर यूज़ करूँगा, ठीक है तो करेंगे क्या, इन दोनों के आइटम्स को प्लस कर देंगे। तो उनके आइटम्स एक्चुअली प्लस नहीं कर देंगे, ठीक है, दोनों लिस्ट को मर्ज कर देंगे। ओके तो होगा क्या यहाँ पे एक नई लिस्ट को रिटर्न करेंगे, ठीक है, जिसके अंदर ये चारों के चारों आइटम होंगे जो हमारे लिस्ट वन के अंदर भी हैं और लिस्ट टू के अंदर भी हैं, ओके। अब अगर मैं यहाँ पे जस्ट लिस्ट वन को प्रिंट करूँ तो उसके वैल्यूज़ में कुछ भी फ़र्क नहीं आया होगा, ओके। तो उसकी वैल्यू सेम टू सेम है क्योंकि हमारा ये प्लस ऑपरेटर जब भी हम यूज़ करते हैं तो ये एक जस्ट एक नया सॉरी तो जस्ट एक you know नई लिस्ट हमें रिटर्न करके देगा। तो हम उसको एक न्यू वेरिएबल के अंदर भी डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में उसको यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं, doesn't matter. Okay, next we have add items in list using append method. Okay, list one मेरे पास में एक लिस्ट थी, या मैंने कहा माई लिस्ट मेरे पास में एक लिस्ट थी जिसके अंदर कुछ आइटम थे, लाइक uh, मुझे मार्केट जाना है तो मैंने यहाँ पे लिख लिया ऑनियन मुझे लिख के आना है, उसके अलावा हम यहाँ पे पोटैटो लिख के आने हैं, उसके अलावा यहाँ पे मैगी लिख के आनी है, ओके, यहाँ पे मैं कहूँ पास्ता लिख के आना है, राइट। अब अगर मैं इस लिस्ट को यहाँ पे प्रिंट करता हूँ माई लिस्ट को, ओके, तो नॉर्मली होगा कि यहाँ पे लिस्ट हमारी प्रिंट हो जाएगी। अब आफ्टर प्रिंटिंग मुझे लगता है कि यार नहीं, इसके अंदर कुछ एक आइटम कम है, अब मुझे वो वाला आइटम भी इसके अंदर डालना है, राइट। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे माई लिस्ट, ओके, देन मैं यहाँ पे लिख दूंगा dot append okay जो माई हमारी लिस्ट का एक मेथड है तो जस्ट कॉमा और इसके अंदर हम डाल सकते हैं लाइक सूप। अगर मैं इसके बाद में यहाँ पे प्रिंट करूँगा हमारी लिस्ट को तो हमारा आंसर आ जाएगा कुछ ऐसा, ठीक है। पहले हमारी ये लाइन प्रिंट हुई माई लिस्ट, तो वो हमारे यहाँ पे प्रिंट होगी। उसके बाद में हमने यहाँ पे क्या किया, लिस्ट में एक और आइटम ऐड कर दिया डॉट अपेंड मेथड के थ्रू, तो वो हमारे यहाँ पे ऐड हो गया, ठीक है। Next we have accessing a particular item from a list, जिसके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं कि हम इंडेक्स के थ्रू कैसे आइटम्स को एक्सेस कर सकते हैं। Okay, zero index, one first index, second index, third index, right. Okay, accessing a particular part of list using slices, तो एग्जैक्ट सेम जैसे हमने you know use किया था स्लाइसिंग को स्ट्रिंग्स के अंदर, सेम वैसे ही हम यहाँ पे लिस्ट के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, let's say मुझे यहाँ पे सिर्फ चाहिए स्टार्टिंग के दो आइटम्स हमारी लिस्ट से, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा कि ज़ीरो से स्टार्टिंग करनी है, तीन पे रुकना है, राइट। तीन से जस्ट एक पहले रुकना है, तो ज़ीरो वन टू, तो स्टार्टिंग के तीन हमारे पास में यहाँ पे आ जाएंगे। ओके, मुझे चाहिए दो, जो हमारे ज़ीरो इंडेक्स पे और फर्स्ट इंडेक्स पे है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा zero colon two. Okay, onion और पोटैटो हमारे पास में आ गए। अगर मुझे यहाँ पे मैगी तक चाहिए था तो मैं यहाँ पे लिखता थ्री, तो ज़ीरो वन टू तक जाता हमारा, थ्री से जस्ट एक पहले रुकता है, राइट। तो टू तक हमारी जितनी वैल्यूज़ थी वो सारी की सारी यहाँ पे प्रिंट हो जाती हैं। ओके, तो सेम ऐसे ही अगर हमें पीछे से स्टार्ट करना था, लाइक मुझे माइनस वन से यहाँ से स्टार्ट करना है, मैं यहाँ बात करूँ कि मुझे ये दोनों वैल्यूज़ चाहिए, राइट, मैगी एंड पोटैटो, लेकिन मैं यहाँ पे माइनस के इंडेक्सेस यूज़ करना चाह रहा हूँ, राइट। यहाँ मैं कहूँ कि मुझे लास्ट की दो वैल्यूज़ चाहिए, तो हम क्या करेंगे, आप लिखेंगे माइनस टू, राइट। इसके अगर आप कुछ भी लिखोगे तो ये लास्ट तक जाएगा ऑटोमेटिकली। ओके, अगर आप यहाँ पे ज़ीरो लिखोगे तब भी हमारे माइनस वन तक रुक जाएगा, हमारी सारी वैल्यूज़ को प्रिंट हो जाएंगी, सारी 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 वैल्यूज़ यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगी। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँगा तो मैगी और पास्ता में जो लास्ट की दो वैल्यूज़ हैं वो हमारे यहाँ पे प्रिंट हो गई, राइट। अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लाइक कि स्टार्टिंग माइनस तीन से करनी है, लेकिन जाना है हमें यहाँ पे माइनस वन तक, that means कि जो माइनस वन की वैल्यू है वो हमारे यहाँ पे प्रिंट नहीं होगी, उसे जस्ट एक पहले यहाँ पे रुक जाएंगे, राइट। रन किया तो हमारे पास में आ गया पोटैटो एंड मैगी, जो माइनस थ्री पे है, पीछे से minus one minus two minus three और मैगी, राइट। और जो भी हम लास्ट इंडेक्स यहाँ पे देते हैं उसे जस्ट एक पहले हमारी लिस्ट रुक जाती है, राइट। ओके, तो I think आप लोग इस स्लाइसिंग वाला कंसेप्ट स्ट्रिंग से ही क्लियर हो गया, तो एग्जैक्टली सेम हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं रिवर्सिंग अ लिस्ट। तो देखो यार इसको कैसे करना है। Give me a second. Print uh, my list dot reverse.
रन किया, नन रिटर्न होके हमारे पास में यहाँ पे आ गया। ओके, क्योंकि ये रिवर्स करता क्या है, जो हमारी एग्जैक्ट लिस्ट है ये उसी को रिवर्स कर देगा। ओके, डजेंट मैटर। तो अगर मैं इसको माई लिस्ट को यहाँ पे प्रिंट कर दूँ, जस्ट माई लिस्ट को, ओके लाइक that, ऊपर हम यहाँ पे कर रहे हैं माई लिस्ट डॉट रिवर्स और फिर हम इसको रन कर रहे हैं, तो जो भी हमारी लिस्ट थी उसका जस्ट रिवर्स ऑर्डर में सारे के सारे आइटम्स हमारे पास यहाँ पे आ जाएंगे। ओके, तो अगर आपको स्ट्रिंग को रिवर्स करना था डॉट रिवर्स को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ठीक है, okay, I think I have left something. तो ओके, फॉर लूप के थ्रू हमने लिस्ट के हर एक आइटम को एक्सेस कर लिया था, लेकिन वाइल लूप के थ्रू अब तक नहीं किया है। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, आपको दिखाता हूँ वाइल लूप के थ्रू हम कैसे एक्सेस करेंगे। हमें करना क्या है, while I is less than, सबसे पहले आई की वैल्यू को मैं यहाँ पे स्टार्ट कर देता हूँ ज़ीरो से, हम यहाँ पे लिखेंगे I is less than len of my list, और यहाँ पे इक्वल टू भी लगाना पड़ेगा। ओके, तो हमने यहाँ पे लिखा क्या है, while I is less than equal to len. तो लेंथ हमारी कितनी है, वन टू थ्री फोर, हमारी लेंथ हो गई यहाँ पे फोर, और स्टार्टिंग कर रहे हैं ज़ीरो से, तो we don't need to use equal to here, क्योंकि सबसे पहले हमारा ज़ीरो इंडेक्स पे आइटम होगा उसको हम प्रिंट कर देंगे, देन फर्स्ट इंडेक्स पे, देन सेकंड इंडेक्स पे, देन थर्ड इंडेक्स पे, राइट। तो हमें फोर तक जाने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँगा print you know, uh, my list, जो भी आई पे आइटम है, ओके, ऑनियन ऑनियन, ओके। जब भी हम वाइल लूप का यूज़ करते हैं हमें करना क्या होता है, जस्ट यहाँ पे you know इंक्रीमेंट करना होता है आई का, अदरवाइज हमारा इन्फिनिटी लूप चलता रहेगा और ये वैल्यूज हमारी प्रिंट होती रहेंगी। Okay, onion potato Maggi and pasta. तो ऐसे हम डायरेक्टली इसको प्रिंट कर सकते हैं लेंथ फंक्शन का यूज़ करके कि हमारी लिस्ट की लेंथ कितनी है वो फाइंड आउट कर लो और आई में ज़ीरो सेट करवा दो और वन बाय वन सारे उसके जो जैसे हम इंडेक्स के थ्रू एक पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सेस करते हैं वैसे हम यहाँ पे प्रिंट करवा सकते हैं। ओके, देन आई को हम इंक्रीज करते रहेंगे। So guys, that's all about this video. Thank you, bye bye.